Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को स्टैनले मिलर का प्रयोग बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो पृथ्वी पर जीवन कैसे और कहाँ से आया, इसके लिए बहुत से वैज्ञानिकों ने समय-समय पर अनेक परिकल्पनाएं प्रस्तुत की, जिनमें से स्टैनले मिलर एक थे। तो जीवन की उत्पत्ति के नियम में स्टैनले मिलर ने क्या प्रयोग किए और क्या निष्कर्ष निकाले, चलिए समझ लेते हैं। तो अमेरिकी वैज्ञानिक स्टैनले मिलर ने प्रयोगशाला में जीवन के उद्भव के रहस्य को खोजने में महत्वपूर्ण योगदान दिया और प्रयोग द्वारा सिद्ध किया कि अमोनिया और हाइड्रोजन के रासायनिक संयोग से अनेक ऐसे कार्बनिक यौगिकों का निर्माण होता है जो जीवन की उत्पत्ति के लिए आवश्यक थे। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, स्टैनले मिलर ने 5 लीटर के फ्लास्क में दो अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में मीथेन, हाइड्रोजन और अमोनिया गैसों का मिश्रण लिया। अब एक आधा लीटर के फ्लास्क को कांच की नली द्वारा बड़े फ्लास्क से जोड़ दिया। इस छोटे फ्लास्क में जल भरकर इसे उबालने का प्रबंध किया ताकि जलवाष्प पूरे उपकरण में घूमती रहे। जब उबालेंगे तो क्या होगा कि जलवाष्प पूरे उपकरण में घूमती रहेगी। अब बड़े वाले फ्लास्क में टंगस्टन के इलेक्ट्रोड्स के मध्य, ये जो देख रहे हैं आप, ये टंगस्टन के इलेक्ट्रोड हैं, तो इनके मध्य एक सप्ताह तक तीव्र विद्युत धारा प्रवाहित की गई। एक सप्ताह तक क्या किया कि इनके बीच में तीव्र विद्युत धारा प्रवाहित किया और इस बड़े फ्लास्क को यू नली से जोड़ दिया। इस यू नलिका के एक स्थान पर कन्डेन्सर लगाया गया है ताकि आने वाली जलवाष्प ठंडी होकर द्रव में बदल जाए, इसीलिए कन्डेन्सर लगाया गया है। प्रयोग के अंत में मिलर को उपकरण से लाल रंग का गंदला तरल प्राप्त हुआ। या जब प्रयोग समाप्त हुआ तो प्रयोग के अंत में मिलर को लाल रंग का गंदला तरल एक प्राप्त हुआ। यह तरल क्या था बता दें, ग्लाइसीन, एलेनाइन तथा कुछ अमीनो अम्ल और कुछ कार्बनिक अम्लों का मिश्रण था। तो इस प्रकार से मिलर ने ओपेरिन के सिद्धांत की पुष्टि की, यानी ये सभी कार्बनिक यौगिक जीवद्रव्य के घटक होते हैं बताया, और इस प्रकार से जीवन की उत्पत्ति संभव हो पाई। यानी पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति करोड़ों वर्षों तक होने वाली भौतिक रासायनिक प्रक्रियाओं के फलस्वरूप हुई है। चलिए स्टैनले मिलर के प्रयोग को एक बार और समझा देते हैं। तो उपकरण की नली और कक्ष में मीथेन, अमोनिया तथा हाइड्रोजन का मिश्रण भर दिया जाता है और फिर फ्लास्क में पानी उबलता रहता है। यानी इधर मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन का मिश्रण भरा गया है और इस वाले फ्लास्क में पानी भरा गया है, उबालने के लिए रखा गया है। वाष्प संघनित द्वारा द्रवित होती रहती है। अब पानी उबलेगा तो वाष्प पूरे यंत्र में फैलती रहेगी। इस प्रकार गैसों का मिश्रण जो होता है वो नली और कक्ष में चक्कर लगाता रहता है, घूमता रहता है। कक्ष की दीवार में दो इलेक्ट्रोड्स लगे हुए हैं, यानी इसी में बड़े वाले फ्लास्क में इसमें दो इलेक्ट्रोड्स लगे रहते हैं जिनसे विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, यानी तीव्र विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। और इन्होंने कृत्रिम रूप से ऐसे वातावरण का निर्माण किया जो संभवतः प्राथमिक प्राचीन वातावरण के समान था, यानी जो सबसे पहले प्राचीन वातावरण में हुआ था उस तरह से मिलर ने उस वातावरण का यहाँ पर निर्माण किया। कुल मिलाकर देखा जाए तो अमोनिया, मीथेन और हाइड्रोजन सल्फाइड के अणु थे, किंतु ऑक्सीजन तब नहीं थी। इस तरीके का वातावरण का इन्होंने इस्तेमाल किया। और गैसों के मिश्रण में चिंगारियां उत्पन्न की गईं, जैसे आकाश में बिजली चमकती थी उसी तरह से इन्होंने चिंगारियां उत्पन्न की थीं। और एक सप्ताह बाद मिलर को फ्लास्क के अंदर लाल रंग का गहरा तरल पदार्थ हुआ या गंदला तरल पदार्थ प्राप्त हुआ, जिसमें एलेनाइन, ग्लाइसीन, ग्लिसरीन या अन्य जटिल कार्बनिक पदार्थ विद्यमान थे। तो इस प्रकार से वैज्ञानिकों ने स्टैनले मिलर के प्रयोग से निष्कर्ष निकाला कि आज से तीन से चार अरब वर्ष पहले पृथ्वी पर जीवन का प्रादुर्भाव इसी प्रकार हुआ होगा। यानी जैसे इन्होंने बताया इसी प्रकार वैज्ञानिकों ने कहा कि पहले हुआ होगा तीन से चार अरब वर्ष पहले। इसका कारण यह है कि आद्य युग से पृथ्वी वाष्प, बादल, मीथेन, अमोनिया व हाइड्रोजन गैसों से घिरी हुई थी। यानी जो पहला पहले युग था उसमें बादल थे, वाष्प थी, मीथेन थी, अमोनिया थी, हाइड्रोजन गैस आदि सब घिरे हुए थे। बादलों में विद्युत प्रवाह के कारण एमिनो अम्लों व जटिल कार्बनिक पदार्थों का निर्माण हुआ था। इस प्रकार से बने कार्बनिक पदार्थ समुद्र में एकत्रित होने लगे थे, क्योंकि उस समय तक इनको क्षय करने वाले, खत्म करने वाले बैक्टीरिया आदि का उद्विकास नहीं हो पाया था। साथ ही साथ उस समय मुक्त ऑक्सीजन भी नहीं थी जिससे इनका ऑक्सीकरण हो सके। तो इस प्रकार से जीवन का विकास हुआ। यानी इस प्रकार से स्टैनले मिलर ने अपना प्रयोग किया और प्रयोग द्वारा सिद्ध किया कि पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है।